फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ शकरकंदी की एकदम नई रेसिपी, बिना स्टीम किए हुए, बिना बेक किए हुए एक बहुत ही नए तरीके से आज हम बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी और जूसी है, आप देख पाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। आपको बहुत ही पसंद आने वाली है ये रेसिपी। अगर पसंद आए तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेशम और मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं लगभग आधा किलो शकरकंदी, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन शकरकंदियों को अच्छे से पीलर से पील आउट कर लेते हैं। इसके छिलके बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए, सारे हमें पील करके आउट करना है। तो देखिए इस तरीके से मारे इसमें सारे शकरकंदी को अच्छे से छील लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे शकरकंदी को मैंने अच्छे से छील लिए हैं। अब आप चाहें तो पहले शकरकंदी को ऐसे ही वॉश कर लें, अदरवाइज़ आप छोटे छोटे पीसेस में कट करके इसे पानी में डालते जाएं, ये आप पे डिपेंड है। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट पानी में डाल रही हूँ छोटे छोटे कट करके। तो हमें किस तरीके से कट करना है ये मैं आपको बताती हूँ। तो ये मैंने नॉर्मल पानी लिया है और यहाँ पे लगभग मैं हाफ इंच के हिसाब से इसका साइज़ कट कर रही हूँ। तो देखिए इतना थिक हमें रखना है, बहुत ज़्यादा पतला हमें इसे कट नहीं करना है। इसी शेप में हम सारे शकरकंदी को पहले कट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सारे शकरकंदी को अच्छे से कट कर लिया है। इसे हम लगभग दो से तीन पानी अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसमें कोई भी मिट्टी ना रहे। अब हम इसे दूसरे डिश में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये जो शकरकंदी है हमारी कट होके बिल्कुल रेडी है। तो चलते हैं अब हम हमारे नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कुकर में कुकर को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे लगभग वन टीस्पून घी। आप चाहें तो इससे भी कम क्वांटिटी में घी दे सकते हो। ये घी हल्का सा जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे ये शकरकंदी जो हमने कट करके वॉश करके रखी है, इन्हें हम इसमें डाल देते हैं। अब हम इसे चम्मच से एक बार अच्छे से चला देते हैं। और क्या होता है कि फ्रेंड्स, कभी-कभी हमारी जो शकरकंदी है फीकी रहती है, तो इसे थोड़ा सा स्वीटनेस देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। तो यहाँ पे उससे पहले मैं ऐड कर रही हूँ नमक, लगभग हाफ टी स्पून। आप अपने टेस्ट के हिसाब से दें। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ गुड़, लगभग वन टेबल स्पून जितना गुड़ है, जिसे मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर दिए हैं। आप चाहें तो अगर आपकी शकरकंदी मीठी हो तो आपके गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी कम ले सकते हो। और फ्रेंड्स, अगर आपको थोड़ा सा जूसी पसंद है तो आप इसमें लगभग वन टेबलस्पून दूध का ऐड करें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूसी बनाने के लिए वन टेबलस्पून दूध डाल रही हूँ। इसे आप स्किप भी कर सकती हो, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अब दूध डाल के हम इसे फिर से एक बार चला देते हैं और कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसमें पूरी सीटी नहीं लगानी है, हाफ़ सीटी में ही हमें इसे निकाल लेना है। जैसे ही हाफ़ सीटी आती है हम इसे खोल लेते हैं और चेक कर लेते हैं। तो आप चेक करने के लिए एक पीस को उठा के देखिए, अगर वो सॉफ्ट हो गई तो बिल्कुल रेडी है। तो देखिए इस तरीके से मैं हल्के से नाखून से प्रेस करके इसे देख रही हूँ, उंगली से टच करके, तो ये आसानी से टूट रहा है, मतलब ये जो शकरकंदी है बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब हम इसे दूसरे डिश में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स कितना जूसी लग रहा है। अब हम इसे थोड़ा सा टेंगी फ्लेवर देने के लिए इस पर स्प्रिंकल कर देंगे चाट मसाला और इसे सर्व करेंगे। ये जो हमारी शकरकंदी है बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। तो देखिए इस तरीके से हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए।
और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। इंस्टा पे भी मेरा पेज है, लिंक नीचे दिया हुआ है, उस पर भी आप मुझे फॉलो कर सकती हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।